नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं Prince Computer Center के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, इस video में हम ms word के page layout रिबन टैब के बारे में बात करने वाले हैं। Page layout रिबन टैब का यूज़ होता है कोई भी डॉक्यूमेंट में अपन पेज इंसर्ट करते हैं उसकी कोई भी सेटिंग करना हो, जैसे पेज को कलर देना है, पेज की साइज सेट करना है या पेज का ओरिएंटेशन चेंज करना है या पेज को कोई मार्जिन वगैरह सेट करना है, तो उसके लिए अपन page layout रिबन टैब का यूज़ करते हैं। अगर आप ms word 2007 यूज़ कर रहे हो तो page layout रिबन टैब में ही पहला ऑप्शन दिखाई देता है थीम ग्रुप। अगर आप एम एस ऑफिस 2013 या 2016 यूज़ कर रहे हो तो उसमें यहाँ पे देखो जो एक नंबर ऑप्शन आ रहा था थीम ग्रुप, वो यहाँ पे डिज़ाइन रिबन टैब में अलग से इंसर्ट कर दिया है। तो अपन सबसे पहले पढ़ने वाले हैं थीम ग्रुप। तो थीम ग्रुप का नॉर्मली यूज होता है कि आप जो भी डॉक्यूमेंट में मैटर टाइप किया है उस मैटर का थीम चेंज कर सकते हो। जैसे मोबाइल में थीम चेंज करते हैं तो उसमें पूरा फॉर्मेट चेंज होता है, उसी प्रकार ms word में भी थीम चेंज करने पर पूरा फॉर्मेट चेंज होता है। जैसे मान लो यहाँ से आपने कोई भी पेज को कलर दे रखा है, या मान लो आपने कोई भी टेक्स्ट को कलर दे रखा है यहाँ से, अगर मान लो किसी भी टेक्स्ट को आपने कलर दे रखा है यहाँ से, जैसे मान लो रेड कलर दिया है, जो भी कलर वगैरह है उसकी थीम चेंज करनी है, जो भी आपने पेज इंसर्ट कर रखा है उसकी थीम चेंज करनी है, तो यहाँ पे थीम कमांड पे आना है और इनमें से कोई सी भी थीम लगा सकते हो। जो थीम आपको इंसर्ट करनी है वो सेलेक्ट कर दो तो वो अपने आप लागू हो जाएगी। उसके बाद में ऑप्शन आता है यहाँ पे देखो कलर चेंज करना। मान लो आपने जो भी थीम लगाई है उस थीम का कलर चेंज करना हो तो यहाँ से अपन कलर चेंज कर सकते हैं, और जो भी थीम लगाई थी उसका फॉन्ट चेंज करना हो तो यहाँ से फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। देखो यहाँ से अपन थीम चेंज करते हैं तो उसमें कलर और फॉन्ट दोनों चेंज होता है, और यहाँ से कलर चेंज करते हैं तो एक कलर चेंज होता है और फॉन्ट चेंज करते हैं तो फॉन्ट चेंज होता है। उसके बाद में नेक्स्ट ग्रुप आता है यहाँ पे पेज बैकग्राउंड ग्रुप। अगर आप 2013 या 2016 यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे आता है, अगर 2007 यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे आपको page background page layout ribbon tab में दिखाई देता है। तो अपन यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं और वहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं, यूज एक ही होता है। तो एक नंबर कमांड आती है watermark. तो watermark का नॉर्मली यूज होता है कि आप जो भी डॉक्यूमेंट बना रहे हो, जैसे मान लो यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है, उसमें बैकग्राउंड में कोई भी नाम लिखना हो आपको या कोई फोटो लगानी है तो उसके लिए अपन यूज़ करते हैं watermark का। एक तो आप इनमें से कोई सा भी watermark लगा सकते हो, जैसे यहाँ पे डोंट कॉपी नाम लिखा हुआ है तो अब देखो बैकग्राउंड में यहाँ पे नाम आ गया डू नॉट कॉपी. उसके बाद में आप जैसे कोई अपना खुद का नाम लिखना चाहते हो या अपने कोचिंग का नाम लिखना चाहते हो तो उसके लिए वो चेंज भी कर सकते हैं। watermark पे क्लिक करना है, यहाँ पे कस्टम watermark पे क्लिक करना है, और यहाँ से अगर watermark हटाना है तो नो watermark करते हैं, कोई फोटो लगानी है तो पिक्चर watermark सेलेक्ट करना है, और कोई नाम लिखना हो तो टेक्स्ट पे जाएंगे, क्या नाम लिखना है वो नाम यहाँ पे आपको टाइप करना होता है। जैसे मान लो अपन यहाँ पे नाम टाइप कर रहे हैं प्रिंस, अब आपको वाटरमार्क कौन से कलर में लगाना है, कौन से फॉन्ट में लगाना है, किस साइज़ में लगाना है, वो यहाँ से सेलेक्ट करना होता है। जैसे मान लो आपको रेड कलर में लगाना है, जिस कलर में लगाना है वो कलर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। जैसे आप ओके करोगे तो वाटरमार्क आपके डॉक्यूमेंट में इंसर्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार अपन वाटरमार्क इंसर्ट कर सकते हैं। जितने भी पेज होते हैं हर पेज में वाटरमार्क इंसर्ट होता है। जैसे मान लो नेक्स्ट पेज में अपन जा रहे हैं तो उस पेज में भी वाटरमार्क अपन को दिखाई दे रहे हैं। अगर वाटरमार्क को हटाना हो तो यहाँ से अपन रिमूव वाटरमार्क कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है पेज कलर। अगर पूरे पेज का कलर एक साथ में चेंज करना हो तो यहाँ से अपन पेज कलर में जाएंगे और यहाँ से कलर सेलेक्ट करेंगे। जो कलर अपन सेलेक्ट करेंगे उसी कलर में आपका पेज कलर हो जाएगा। तो यहाँ से अपन पेज को कलर दे सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है page border. मतलब आपने जो भी पेज ले रखा है उस पेज के चारों ओर बॉर्डर लगाना हो तो page border पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक करना है। किस स्टाइल में बॉर्डर लगाना है वो स्टाइल सेलेक्ट कर लो। मान लो अपन इस स्टाइल में बॉर्डर लगाना चाहते हैं और यहाँ से ओके करेंगे। जैसे आप ओके करोगे तो यहाँ से पेज के चारों ओर बॉर्डर लग जाएगा। अगर बॉर्डर की स्टाइल वगैरह चेंज करनी है तो अपन यहाँ से स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। एक तो इनमें से स्टाइल चेंज कर सकते हैं। मान लो आपको एक साइड से बॉर्डर हटाना है तो यहाँ से इनमें से बॉर्डर हटा सकते हैं। अगर मान लो आपको थ्री डी बॉर्डर लगाना है, शेडो के रूप में बॉर्डर लगाना है तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो और ओके कर सकते हो, तो अपने आप बॉर्डर इंसर्ट हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट ग्रुप आता है पेज सेटअप ग्रुप और इसमें एक नंबर कमांड आती है margin. अब margin का यूज होता है कि जो भी आपने पैराग्राफ टाइप किया है उस पैराग्राफ के चारों ओर जो खाली स्पेस होता है, जैसे मान लो यहाँ पे लेफ्ट में खाली स्पेस है, टॉप में खाली स्पेस है, इस खाली स्पेस को कम ज़्यादा करने के लिए अपन यूज़ करते हैं margin का। तो यहाँ पे margin पे क्लिक करना है। नॉर्मली अपन यहाँ से एक इंच रखते हैं। अभी नॉर्मल है एक एक इंच चारों ओर खाली स्पेस है। अपन नेरो कर सकते हैं, नेरो में 0.5 इंच जगह हो जाती है। इसके अलावा अपन यहाँ से और भी margin कर सकते हैं, जैसे टॉप और बॉटम में एक इंच रखना है, लेफ्ट राइट में कम रखना है या टॉप बॉटम में ज़्यादा रखना है, तो वो भी अपन यहाँ से सेट कर सकते हैं। अगर आपको एक साइड का margin हटाना हो बिल्कुल तो यहाँ से कस्टम margin में आके यहाँ से margin हटा भी सकते हैं। जैसे टॉप का जीरो करना है तो यहाँ से जीरो कर सकते हैं। तो इस प्रकार अपने पेज के चारों ओर का खाली स्पेस सेट कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है orientation. Orientation का यूज होता है कि आपने जो भी पेज ले रखा है उस पेज को पोर्ट्रेट रखना है या लैंडस्केप रखना है। मतलब पेज खड़ा रहता है तो उसको बोलते हैं पोर्ट्रेट, और यहाँ से अपन चेंज भी कर सकते हैं। जैसे लैंडस्केप करना है तो लैंडस्केप कर सकते हैं। जैसे अपना वर्ड होता है तो वो लैंडस्केप में होता है, या अपनी नोटबुक होती है तो वो पोर्ट्रेट में होती है ना। अभी देखो पेज की चौड़ाई ज़्यादा है तो उसको बोलते हैं लैंडस्केप, और यहाँ से पोर्ट्रेट करेंगे तो पेज हो जाएगा अपना खड़ा। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है साइज। मान लो आप डॉक्यूमेंट बना रहे हो और कौन से पेज पे प्रिंट करने वाले हो उसी पेज पे आपको डॉक्यूमेंट टाइप करना होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे पेज की साइज सेट करनी होती है कि आप डॉक्यूमेंट बना रहे हो कौन से पेज में बना रहे हो, मतलब लेटर में बना रहे हो, लीगल में बना रहे हो, ए फोर में बना रहे हो। तो सबसे ज़्यादा अपन यूज़ करते हैं ए फोर का। अपनी नोटबुक वगैरह होती है उस पर लिखा होता है ए फोर, तो वो साइज़ होती है ए फोर की। ए फोर की यहाँ पे देखो साइज बता रखी है आठ पॉइंट सत्ताईस इंटू ग्यारह पॉइंट उनहत्तर इंच होती है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपन को ए फोर सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद में पेज साइज सेट करने के बाद में ऑप्शन आता है कॉलम का। मान लो आपने जो भी पैराग्राफ टाइप कर रखा है, जैसे इसकी एक बार साइज अपन यहाँ से सौ परसेंट कर लेते हैं, क्योंकि अपन जो भी काम करते हैं वो सौ परसेंट में करते हैं। तो आपने जो भी पैराग्राफ लिख रखा है उस पैराग्राफ को दो कॉलम में डिवाइड करना हो, तीन कॉलम में डिवाइड करना हो, तो उसके लिए यहाँ से कॉलम कमांड का यूज़ करते हैं। सबसे पहले जिस पैराग्राफ को कॉलम में डिवाइड करना है उस पैराग्राफ को सेलेक्ट करेंगे, फिर कॉलम पे क्लिक करेंगे। वन कॉलम करना है, टू कॉलम करना है, थ्री कॉलम करना है, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। जैसे तीन कॉलम में डिवाइड हो गया अपना मैटर। इसके अलावा आपको जैसे लेफ्ट में ज़्यादा जगह छोड़नी है, राइट में कम छोड़नी है, तो वो भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार अपन कॉलम का यूज कर सकते हैं। वापस वन कॉलम करना है तो यहाँ से वन कॉलम कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है ब्रेक। अपन इंसर्ट रिबन टैब में यूज़ कर रहे थे उस समय भी यहाँ पे ऑप्शन आ रहा था पेज ब्रेक, लेकिन उससे केवल पेज ब्रेक होता था। और यहाँ पे जो page layout रिबन टैब में ब्रेक नाम से ऑप्शन है, इसमें अलग अलग कंडीशन है। जैसे अपन पेज ब्रेक भी कर सकते हैं, कॉलम ब्रेक भी कर सकते हैं, लाइन को बीच में से ब्रेक भी कर सकते हैं। जैसे मान लो अपन कॉलम के बीच में ब्रेक डालना चाहते हैं तो सबसे पहले दो कॉलम या तीन कॉलम में डिवाइड करेंगे। जैसे यहाँ से अपन थ्री कॉलम कर दिया। अब इस कॉलम को खाली छोड़ना है तो अपन यहाँ पे क्लिक करेंगे जहाँ पे ब्रेक डालना है, और यहाँ से ब्रेक में जाके कॉलम ब्रेक करेंगे तो आगे वाला कॉलम क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। ब्रेक का यूज यही होता है कि जहाँ पे अपना कर्सर होता है उससे आगे का मैटर दूसरे पेज या दूसरे कॉलम में चला जाता है। अगर लाइन ब्रेक करना है तो जहाँ पे ब्रेक देना है वहाँ पे क्लिक करो, यहाँ पे टेक्स्ट ब्रेक पे क्लिक करना है तो यहाँ से लाइन को ब्रेक मिल जाएगा। इस प्रकार अपन पेज ब्रेक, लाइन ब्रेक कर सकते हैं। नेक्स्ट कमांड आती है यहाँ पे लाइन नंबर। लाइन नंबर का यूज होता है कि आपने जितनी भी लाइनें इंसर्ट करके उन सबको नंबर देना हो तो आप यहाँ से दे सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे अपन पेज का बॉर्डर वगैरह एक बार हटा देते हैं। यहाँ से डिजाइन में जाके बॉर्डर पे जाओ और हटाना हो तो यहाँ से नॉन करते हैं और ओके करते हैं। अब देखो लाइनों को नंबर मिल रहा है। मान लो सभी लाइनों को एक साथ में नंबर देना चाहते हो तो पहले मैटर को सेलेक्ट करोगे, फिर लाइन नंबर पे जाना है और यहाँ से कंटिन्यू करना है। तो जितनी भी लाइनें थी उन सब लाइनों को यहाँ से वन से स्टार्ट होके एंड तक चल रहा है, तो ऐसे लाइनों को नंबर मिल जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है यहाँ से रीसेट ईच पेज, मतलब नया पेज आते ही वन से स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये लाइनें उनतीस तक चल रही है, उसके बाद में नेक्स्ट पेज में देखो तीस नंबर लाइन आ गई। अगर अपन रीसेट ईच पेज करते हैं तो वापस वन से स्टार्ट होगा और यहाँ पे ख़त्म देखो उनतीस पे हुआ था, तो नया पेज आते ही वन से स्टार्ट हो जाएगी। उसके लिए अपन इस कमांड का यूज करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आता है रीसेट ईच सेशन, मतलब आपने एक साथ ही मैटर टाइप किया है वो एक साथ में चलती रहेगी। जैसे दोबारा मैटर टाइप करोगे तो फिर वन से स्टार्ट होकर इंसर्ट हो जाएगी। उसके बाद में आता है करंट पैराग्राफ को छोड़ने के लिए। जैसे मान लो इस पैराग्राफ पे अपना कर्सर है और इस पैराग्राफ को अपन लाइन नंबर नहीं देना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे पहले, फिर लाइन नंबर पे जाना है यहाँ पे और इस पर क्लिक करना है तो ये पैराग्राफ खाली रह जाएगा, इसको लाइन नंबर नहीं मिलेगा।
उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है hyphenation. Hyphenation का यूज होता है कि आप जो भी पैराग्राफ लिख रहे हो उसमें कई बार यहाँ पे लाइन के एंड में वर्ड अधूरा रह जाता है तो उसको डैश लगा के नीचे लिखते हैं तो उसको बोलते हैं hyphenation. तो उसके लिए सबसे पहले अपन को hyphenation पे क्लिक करना है और यहाँ से ऑटोमेटिक पे क्लिक करना है। तो अपने आप जहाँ पे hyphenation की ज़रूरत है वहाँ पे इंसर्ट हो जाएगा। जैसे देखो यहाँ पे जी ए एल लिखा है, फिर डैश लगा के L E R I E S लिख दिया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे देखो एफ ओ आर लिख दिया और यहाँ पे सी ओ एस लिखा, तो यहाँ पे डैश लगाते हैं तो इसी को बोलते हैं hyphenation. अगर वापस हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे से अगर hyphenation को वापस हटाना है इसको बोलते हैं hyphenation. अगर hyphenation को वापस हटाना है तो यहाँ से नॉन कर सकते हैं। और अपन कस्टमाइज करना चाहते हैं hyphenation को तो यहाँ पे मैनुअल पे क्लिक करेंगे। अभी आपको पूछ रहा है कि यहाँ पे hyphenation लग रहा है, अगर लगाना है तो यस करना है, अगर नहीं लगाना है तो नो कर दो, इंसर्ट नहीं होगा। यहाँ पे लगाना है तो यस करो, जैसे आप यस करोगे तो hyphenation इंसर्ट हो जाएगा। अब देखो आपने जहाँ पे नो किया था वहाँ पे hyphenation नहीं लगा है और जहाँ पर यस किया था वहाँ पे hyphenation इंसर्ट हो गया है। तो इस प्रकार अपन hyphenation का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट ग्रुप आता है paragaraph group. अब paragaraph group का यूज होता है कि आप जो भी पैराग्राफ टाइप कर रहे हो उस पैराग्राफ को लेफ्ट करना, राइट करना, टॉप करना और बॉटम करना। अगर आपको पैराग्राफ के लेफ्ट में खाली स्पेस बढ़ाना है तो आप यहाँ से देखो लेफ्ट वाली साइज को बढ़ा सकते हो। अगर राइट में खाली स्पेस बढ़ाना है तो राइट वाले खाली स्पेस की जगह को बढ़ा सकते हो। अगर आपका पैराग्राफ टाइप किया हुआ है उसके ऊपर की खाली स्पेस बढ़ाना है तो ऊपर वाले को बढ़ा सकते हो और नीचे खाली स्पेस बढ़ाना है तो आफ्टर वाले को यूज़ कर सकते हो। तो पैराग्राफ के चारों ओर खाली स्पेस कम ज़्यादा करना हो तो उसके लिए अपन यूज़ करते हैं paragaraph group का। अगर पूरे पेज के चारों ओर खाली स्पेस यूज़ करना है तो मार्जिन का यूज़ कर रहे थे और पैराग्राफ के लिए अपन यूज़ कर रहे हैं paragaraph group का। उसके बाद में लास्ट आता है यहाँ पे अरेंज ग्रुप। अरेंज ग्रुप का यूज होता है कि आप जो भी पैराग्राफ टाइप कर रहे हो उसके साथ में कोई भी ऑब्जेक्ट सेट करते हो तो उसके लिए इसका यूज होता है। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है कि आप कोई भी आकृति बना रहे हो या पिक्चर बना रहे हो या कोई भी आप पिक्चर इंसर्ट कर रहे हो, टेबल बना रहे हो तो उनको बोलते हैं ऑब्जेक्ट। तो अपन को सबसे पहले अरेंज ग्रुप का यूज़ करने के लिए ऑब्जेक्ट इंसर्ट करना होता है। सबसे पहले यहाँ पे अपन कोई आकृति बना लेते हैं या पिक्चर इंसर्ट कर लेते हैं। तो इंसर्ट में जाना है और यहाँ से कोई भी शेप में आके आकृति इंसर्ट कर सकते हो। जो भी आपने आकृति इंसर्ट की है उसको पैराग्राफ के साथ में अरेंज करना हो तो उसके लिए यूज़ करते हैं अरेंज ग्रुप का। यहाँ पे आ जाओ और यहाँ पे एक नंबर ऑप्शन आ रहा है पोजीशन, मतलब आपने जो भी ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर रखा है उसकी पोजीशन कहाँ पे सेट करना चाहते हो उसके लिए आपको पोजीशन पे जाना है। अगर स्टार्ट में करना है, लाइन के स्टार्ट में करना है, पैराग्राफ के स्टार्ट में करना है तो वहाँ से सेट कर सकते हो। स्टार्ट में करना है, लेफ्ट राइट करना है या सेंटर में करना है तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे। जैसे आप सेलेक्ट करोगे तो डॉक्यूमेंट अपने आप उसको सेंटर में सेट कर देगा। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है टेक्स्ट रैप। इसका यूज होता है कि आप जो भी आकृति इंसर्ट कर रहे हो उस आकृति को आगे लाना है टेक्स्ट के, या पीछे ले जाना है, या चारों ओर सेट करना है, उसके लिए अपन टेक्स्ट रैप का यूज़ करते हैं। मान लो स्क्वायर करना है तो अपन यहाँ से स्क्वायर कर सकते हैं, टाइट करना है तो टाइट कर सकते हैं, थ्रोट कर सकते हैं, यहाँ से अलग अलग कमांड का अपन यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में मान लो टेक्स्ट को ऊपर लाना है तो इसका यूज़ कर सकते हैं, अगर आकृति को ऊपर लेके आना है, टेक्स्ट को पीछे ले जाना है तो इसका यूज़ कर सकते हैं। मतलब ऑब्जेक्ट के साथ में सेट करना हो तो इन सभी कमांडों का यूज करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट कमांड आती है ब्रिंग टू फॉरवर्ड और सेंड टू बैकवर्ड। इनका यूज होता है, मान लो आपके पास में दो आकृति है, जैसे मान लो एक तो अपन यहाँ से शेप बना लेते हैं, जैसे ये आकृति बनी हुई है अपने पास में, इसको कलर दे देते हैं, और एक आकृति और बना लेते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे आकृति बनी हुई है, इसको कोई दूसरा कलर दे देते हैं। अब आगे वाली आकृति को पीछे भेजना हो तब तो अपन यूज़ करते हैं सेंड टू बैकवर्ड, और पीछे वाली आकृति को आगे लाना हो तो यूज़ करते हैं ब्रिंग टू फॉरवर्ड। उसके बाद में लास्ट कमांड आती है रोटेट। मतलब आपने जो भी आकृति बनाई है उस आकृति को रोटेट कर सकते हो, घुमा सकते हो। जैसे मान लो इस आकृति को आपको 90 डिग्री लेफ्ट घुमाना है, राइट घुमाना है, तो यहाँ से अपन रोटेट कर सकते हैं। अगर आपको दो आकृति को एक साथ में ग्रुप में बनाना हो तो सबसे पहले इन दोनों आकृति को सेलेक्ट करना है। जैसे इस आकृति को सेलेक्ट कर लेते हैं, कंट्रोल के साथ में दूसरी आकृति को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे ग्रुप पे क्लिक करना है और यहाँ से ग्रुप ऐड कर देना है। अब देखो आप एक आकृति को एक स्थान से दूसरे स्थान पे ले जाओगे तो दोनों आकृति एक साथ में जाएगी, और एक आकृति को जैसे ही सिलेक्ट करोगे तो दोनों आकृति सेलेक्ट होगी। तो उसके लिए यूज़ करते हैं ग्रुप का। अगर वापस ग्रुप से हटाना हो तो ग्रुप पे आना है और यहाँ से अनग्रुप कर देना है। अब देखो एक आकृति को सेलेक्ट करोगे तो एक ही आकृति सेलेक्ट होगी। उसके बाद में ऑप्शन आता है अलाइन। अलाइन और पोजीशन का एक ही यूज होता है। मान लो आपने ये आकृति सेलेक्ट करके इस आकृति को कहाँ पे सेट करना है उसके लिए अपन यूज़ करते हैं अलाइन का, मतलब टॉप में करना है, लेफ्ट में करना है, वो यूज होता है पोजीशन का। तो दोस्तों इस प्रकार अपन page layout रिबन टैब में सभी कमांडों का यूज कर सकते हैं।